नमस्कार, banarasi thali में मैं सिंपी अग्रहरी आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं परवल के लड्डू। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए कद्दूकस किया हुआ परवल, मिल्क मेड, नारियल का बुरादा, बादाम कटे हुए और पीसी हुई इलायची। अब हम पैन को गर्म कर लेते हैं और इसमें दो चम्मच घी डालेंगे। घी को गर्म होने के बाद हम इसमें कद्दूकस किया हुआ परवल डालेंगे। परवल को हमने बीज निकाल के तब कद्दूकस किया है और अब हम इसे लगातार दस मिनट तक चलाते रहेंगे और आंच को धीमी रखेंगे और इसे बराबर चलाते रहेंगे जब तक ये अच्छी तरह से पक ना जाए। इसे पकाना है और ज़रा सा भी ये जलना नहीं चाहिए, नहीं तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो इसको पकते पकते इसका रंग थोड़ा फीका हो जाता है, इसलिए हमने यहाँ पे फूड कलर इस्तेमाल किया है और इसलिए ये थोड़ा डार्क ग्रीन हो जाएगा। और अब हम इसमें डालेंगे सौ ग्राम के लगभग नारियल का बुरादा। हमने परवल को भी दो सौ ग्राम लिया है और मिल्क मिल्क मेड को भी दो सौ ग्राम लिया है, दोनों को बराबर रखा है। मिल्क मेड हम बारी बारी से डालेंगे, पहले सौ ग्राम डाल देते हैं और इसे बराबर मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। दो तीन मिनट तक हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और एक बार फिर से डाल देते हैं सौ ग्राम। मिल्क मेड को हम घर में भी बना सकते हैं और इसके लिए बस दूध, एक लीटर दूध में सौ ग्राम के लगभग चीनी डाल दीजिए और उसे बराबर धीमी आंच पे पकाते रहिए और जब तक दूध गाढ़ा ना हो जाए तब तक उसको चलाते रहिए, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है उसे। तो मिल्क मेड आपका तैयार हो जाएगा। गाढ़ा होने के बाद उसे स्टोर कर लीजिए। और इसे पकाते हुए हमें पाँच मिनट हो गया है। अब हम इसमें डाले हैं इलायची पाउडर, एक चम्मच के लगभग हमने इसमें इलायची पाउडर डाला है। और फ्लेवर के लिए हम इसमें एसेंस भी डालेंगे। एसेंस बिल्कुल ऑप्शनल है, आपकी इच्छा हो तो आप डालिए या तो ना डालिए। और अब हम इसे ठंडा करने के बाद लड्डू बनाएंगे और इसे हल्के हाथों से इस तरह से दबा दबा के थोड़ा लड्डू बना लेते हैं। और इसकी गार्निशिंग के लिए हमने लंबे कटे हुए बादाम लिए हैं और इस पर ज़रा ज़रा सा इस तरह से नारियल का बुरादा डाल देंगे। और हमने सारे लड्डू बना लिए हैं और अब हम इसकी गार्निशिंग कर लेंगे। तो रक्षाबंधन पे ये बनाइए parawal ke laddu. और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए।